करीब चार साल तक दुनिया को परेशान करने वाला कोरोना को WHO ने Global Health Emergency के दायरे से हटा दिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा, कोविड अब पब्लिक Global Health Emergency नहीं रह गया। इसको लेकर हमने इमरजेंसी कमेटी की पंद्रहवीं बैठक में फैसला लिया। WHO ने बताया कि 30 जनवरी 2020 को कोविड को Global Health Emergency घोषित किया गया था। इस पर Medical Expert Sameer Bhatti ने बताया कि तीन साल बाद WHO ने कोरोना को Global Health Emergency के दर्जे से हटा दिया है। ये निर्णय WHO की इमरजेंसी कमेटी के अनुसार लिया गया है। कोरोना की तीन साल पहले की स्थिति और आज की स्थिति को देखकर लगता है कि अब इसे वैश्विक महामारी के दर्जे से हटाया जा सकता है।
फाइनली तीन सालों बाद WHO ने कोविड को Global Health Emergency के दर्जे से हटा दिया है और ये डिसीजन WHO की इमरजेंसी कमेटी के रिकमेंडेशन के अनुसार ही लिया गया है। अगर कंपेयर करें आज से तीन साल पहले की स्थिति को जब कोविड आया था और आज की स्थिति को, तो इसके जो ट्रेंड है उसको देखकर सभी को ये लगता है और सभी इस डिसीजन से सहमत होंगे कि अब इसे वैश्विक महामारी पेंडेमिक के दर्जे से हटाया जा सकता है, क्योंकि स्पेशली पिछले एक साल में जिस तरह का कोविड वैक्सीनेशन स्टेटस रहा है और लोगों में हर्ड इम्यूनिटी भी देखी गई है, फिर चाहे वो वैक्सीनेशन की वजह से हो, इन्फेक्शन की वजह से हो या री इन्फेक्शन की वजह से, आज तीन सालों के बाद कोविड के प्रति ज़्यादातर लोगों में इम्यूनिटी मौजूद है, फिर चाहे वो सीनियर सिटीजन हो, कोमॉर्बिड लोग हों या फिर वर्किंग प्रोफेशनल की तुलना में सभी कोविड के अगेंस्ट बेहतर रूप से प्रोटेक्टेड है। कोविड के इन्फेक्शन और सीवियरिटी की बात करें तो कोविड पहले की तरह सीवियर नहीं रहा। सीवियर इन्फेक्शन या हॉस्पिटलाइजेशन की संख्या भी अब काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है। अगर हम कोविड के इन्फेक्शन के ग्राफ को देखें तो वो भी काफ़ी कंट्रोल्ड है। और जहाँ तक बात है डेथ रेट की, तो हाल फिलहाल में कोविड डेथ ज़्यादातर अंडरलाइंग मेडिकल कंडीशन वाले लोगों में ही दिख रही है, यानी वो लोग जो किसी अन्य बीमारी से अफेक्टेड हैं उन लोगों में ही कोविड इन्फेक्शन सीवियर हो सकता है। इसलिए कोविड को ग्लोबली एक हेल्थ इमरजेंसी ना मानकर सिर्फ कोविड पर फोकस करने की जगह अब अन्य बीमारियों पर भी फोकस करना ज़रूरी है। जिस तरह पिछले तीन सालों में हेल्थ केयर इंडस्ट्री ने कोविड पर स्पेशल फोकस देकर उसके बचाव और उनके प्रिवेंशन पर कार्य किया था, जिसकी वजह से अन्य बीमारियों पर फोकस काफ़ी कम रहा, जैसे कि heart problem, cancer patients and mental health issues and diabetes या लाइफस्टाइल डिजीज़, ये भी काफ़ी बढ़ गई है। और अब वक्त है कि कोविड वायरस के साथ साथ हम दूसरी बीमारियां, उनके इन्फेक्शन, उनके डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट पर ध्यान दें। जहाँ तक बात है कोविड की, तो अब ग्लोबल लेवल पर भी कोविड से जुड़ी कई रिसर्चेज हो चुकी है जो सुरक्षा की दृष्टि से, इम्यूनिटी और ह्यूमंस की प्रोटेक्शन की दृष्टि से काफ़ी अहम है। इसके बचाव के लिए बेहतर से बेहतर वैक्सीन भी उपलब्ध है। डायग्नोस्टिक की बात करें तो पहले की तुलना में जब कोविड को पेंडेमिक डिक्लेयर किया गया था तब टेस्टिंग की सुविधाएं भी उपलब्ध नहीं थी, लेकिन अब आरटीपीसीआर मेथड के ज़रिए कोविड इन्फेक्शन की पुष्टि की जा सकती है। जीनोम सीक्वेंसिंग के ज़रिए वायरस के बदलाव को भी मॉनिटर किया जा सकता है। एक और जहां वैक्सीन ने वायरस की सीवियरिटी कम की है, वहीं ट्रांसमिशन को रोकने के तरीके से ज़्यादातर लोग अवेयर हैं। वहीं इस बीमारी के प्रति गवर्नमेंट ने भी अपने हेल्थ केयर सिस्टम को पहले से मजबूत किया है। ऐसे में हम निश्चित तौर पर यह कह सकते हैं कि इस बीमारी के खिलाफ हमारे पास बेहतर स्ट्रैटेजी, रिसर्च और प्रोटेक्शन उपलब्ध है। मौजूदा हालातों को देखते हुए कोविड के कारण किसी तरह की हेल्थ इमरजेंसी आने की संभावना नहीं दिख रही है। अन्य बीमारियों की तरह ही हमें कोविड के कॉजेज, सिम्टम, डायग्नोसिस सभी मालूम है और सिर्फ एक बेहतर स्ट्रैटेजी के साथ इसकी मॉनिटरिंग करके प्रिवेंटिव स्टेप्स लेकर इसे आराम से मैनेज किया जा सकता है।
Delhi से कमल कुमार कंसल, punjab kesari TV.